हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम टेस्टी सी नाश्ते की रेसिपी। तो एक मिक्सी का जार ले लेंगे और दो कच्चे आलू को हमने कट कर लिया था, उसे डाल देंगे और एक प्याज को ऐसे ही लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया था, उसे डाल देंगे। और ये लहसुन और अदरक हम थोड़ा सा डाल रहे हैं। उसके बाद दो हरी मिर्ची डाल लेंगे। उसके बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे तो इसमें पानी नहीं डालेंगे हम बिल्कुल भी। तो ये आप देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है। तो ध्यान रहे कि इसमें कोई भी बड़ा पीस ना रहे, अगर हो तो उसे निकाल दीजिए। तो उसके बाद हम एक बाउल ले लेंगे और इसमें इसे जो हमने ग्राइंड किया है तो उसको हम बाउल में डाल देंगे। तो ये आप देखिए बढ़िया सा पी, बढ़िया सा एकदम पीस किया है ये। तो ऐसे ही होना चाहिए। तो इसमें कोई भी गुठली नहीं है। तो उसके बाद हम थोड़ा सा इसमें काली मिर्ची का पाउडर डाल लेंगे, आधी छोटी चम्मच से कम है, एक चुटकी हम इसमें हल्दी डाल लेंगे और थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच से कम है। उसके बाद थोड़ा सा अजवाइन डाल लेंगे और इसमें नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। उसके बाद एक छोटी चम्मच हम इसमें सफ़ेद वाले तिल डाल रहे हैं और थोड़ा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे कट करके। और एक चम्मच हम इसमें रिफाइंड डाल लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ऐसे करके, ताकि सारे जो मसाले हैं वो आलू में और प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो ऐसे ही इस तरीके से मिक्स कर लेंगे बढ़िया सी करके। तो कुछ देर के लिए हम इसे ऐसे ही फेंटते हुए और बढ़िया सा मिक्स दे देंगे। तो ये अच्छे से मिक्स कर दिया हमने। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे चम्मच को हटा लेंगे। और ये एक कप हमने गेहूँ का आटा लिया है तो थोड़ा थोड़ा करके आटा डालेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। तो जैसे हम रोटी का, पूरी का डो बनाते हैं, बिल्कुल वैसे ही बना लेंगे। तो आटा हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, क्योंकि एक साथ आटा डालेंगे तो पता नहीं चलेगा कि इसमें कितना आटा चाहिए। तो इसमें हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, इसी में आटे को गूँथेंगे। तो ऐसे ही करके और थोड़ा थोड़ा आटा डालते हुए इसका एक बढ़िया सा डो बना लेंगे। ज़्यादा हार्ड भी नहीं बनाएँगे और ज़्यादा वैसा भी नहीं, गीला भी नहीं। तो ये आप देखिए बढ़िया सा डो बन के तैयार हो गया है। तो एक कप आटा इसमें पूरा ही लग गया था। तो इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा मसल लेते हैं ऐसे करके, ताकि ये बढ़िया सा एकदम बढ़िया रहेगा। अगर आटा अच्छा गूंदा होगा तो वो फिर हमारा नाश्ता जो है बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो ये अच्छे से हमने सॉफ्ट सा बन गया है। उसके बाद थोड़ा सा हाथ में तेल लगाते हुए हाथों में और एक छोटी छोटी लोई तोड़ लेंगे। तो जैसे हम पूरी के लिए लोई तोड़ते हैं, बिल्कुल वैसे ही बनाएँगे।
तो ऐसे ही बना के और उसके बाद हम चकला ले लेंगे। थोड़ा सा हम लोई पे तेल लगा लेंगे और ऐसे करके इसको बेल लेंगे। तो आप चाहें तो इसको कट भी कर सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल गोल पूरी चाहिए तो आप कटोरी से इसे कट कर लीजिएगा, एकदम गोल बन जाएंगी। तो ऐसे ही करके सारी बना लेते हैं। तो ये कुछ बना के हमने तैयार कर लिए हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने तेल गरम करने रख लिया था पहले ही। तो तेल अच्छा गरम हो गया है, जैसे पूरी का तेल थोड़ा तेज़ी गरम होता है। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, गैस को मीडियम पे ही रखेंगे और एक एक करके इन्हें पूरियों को तल लेंगे। तो ये आप देखिए कितनी बढ़िया सी बन रही हैं, एकदम फुली फुली सी। तो ऐसे ही करके और सारी पूरियों को हम ऐसे ही बना लेंगे। तो एकदम दो तीन बार पलटेंगे, एकदम करारी सी हो जाएंगी। तो ऐसे ही बना लेंगे सबको। तो ये सारी पूरियाँ बना के हमने तैयार कर दी हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये पूरी की रेसिपी कैसी लगी। Thank you.